संयुक्त किसान मंच आज जो अदानी एग्री फ्रेश के द्वारा जो सेब के दाम तय किए गए हैं, उसको पूरी तरह से नकारता है, क्योंकि ये जो आज वर्ष 2022 के लिए अदानी ने जो सेब के दाम तय किए हैं, ये पिछले वर्ष की तुलना में जो कंपनियों के द्वारा सेब के दाम दिए गए थे, उसकी तुलना में बहुत कम है। और जिस प्रकार से इस वर्ष जो सेब के उत्पादन लागत कीमत है, उसमें जो लागत वस्तुएं हैं, जिसमें खाद है, कीटनाशक है, फफूंदीनाशक है, ट्रे है, कार्टन है, और जो अन्य लागत वस्तुएं हैं, उनकी कीमतों में जो है 25 से लेकर 80 प्रतिशत तक की वृद्धि हुई है। और इस बार जो है अदानी ने जो रेट तय किया है वो छिहत्तर रुपये, अड़सठ रुपये, बासठ रुपये और बावन रुपये जो है वो तय किए गए, जबकि पिछले वर्ष जो है कंपनियों के द्वारा यही रेट जो है पचासी रुपये, तिहत्तर रुपये, तिरसठ रुपये और तिरपन रुपये प्रति किलो की दर से जो है तय किए गए थे। और इससे जो आज रेट तय किए गए, इससे स्पष्ट हो गया कि सरकार की इन कंपनियों के साथ सांठगांठ है और ये कंपनियां जो है और सरकार की मिली भगत से किसानों और बागवानों की लूट जो है कर रही है। जिस प्रकार से संयुक्त किसान मंच के द्वारा बार बार मांग उठाई जा रही थी कि अदानी और जो अन्य कंपनियां जो सेब का खरीद Himachal प्रदेश के अंदर करती है, उनके दाम तय करने के लिए जो है एक कमेटी का गठन किया जाए। 28 जुलाई को जो माननीय मुख्यमंत्री के अध्यक्षता में संयुक्त किसान मंच के प्रतिनिधियों के साथ जो बैठक हुई थी, उसमें माननीय मुख्यमंत्री ने स्वयं कहा था कि हम जो है एक कमेटी का गठन करेंगे जिसमें बागवानों को भी जो है वो रखा जाएगा, परंतु आज तक जो है उस कमेटी का गठन नहीं किया गया है। और यदि सरकार जो है इस कमेटी का गठन कर जो है इस कंपनियों के जो सेब खरीद के दाम है इन पर नियंत्रण नहीं करती है, तो संयुक्त किसान मंच जो है इस आंदोलन को तेज करेगा और 17 अगस्त को जो जेल भरो आंदोलन है उसकी शुरुआत जो है करेगा। और ये निरंतरता के आधार पर ये आंदोलन तब तक चलाया जाएगा जब तक जो है सरकार हमारी मांगे जो है वो मान नहीं लेती है। क्योंकि जिस प्रकार से आज हम देख रहे हैं निरंतर लागत कीमत बढ़ रही है सरकार की नीतियों के चलते, इसलिए जो है आज जो दाम तय करने होंगे वो सरकार को जो है वो तय करने होंगे। और संयुक्त किसान मंच मांग कर रहा है कि मंडी मध्यस्थता योजना जो है तुरंत लागू की जाए ताकि सरकार जो है इन मंडियों को नियंत्रित करने के लिए और कंपनियों के द्वारा जो ये शोषण बागवानों और किसानों का किया जा रहा है इस पर रोक लगाने के लिए जो है कदम उठाए जा सके। यदि हम देखें पिछले कुछ।